हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-03 Histography इतिहास लेखन का यूनिट फिफ्थ पढ़ने जा रहे हैं। इस वीडियो के अंदर में हम बात करेंगे कि इस पर्टिकुलर यूनिट के अंदर में हमारे टोटल कितने लेसन्स हैं, उन लेसन के बेसिस पे किस तरह के टॉपिक्स बन सकते हैं, उन टॉपिक के बेसिस पे क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। इसका बेनिफिट ये होने वाला है कि आपका टाइम बचेगा क्योंकि एग्जाम आपका पास में है। आपको ये समझ में आएगा कि कौन सा चैप्टर हमें ज़्यादा फोकस करना है, किस चैप्टर पर हमें कम फोकस करना है, कौन सा टॉपिक इंपॉर्टेंट है, ये आपको रफली कवर हो जाएगा और समझ में आएगा और ईजिली आप उसको कर सकते हो। एक सजेशन आप सभी Students के लिए ये रहेगा, अगर आप MA History के लिए प्रिपेयर कर रहे हो और अच्छे नंबर लाना चाहते हो MA History के अंदर में, तो आपके लिए बेनिफिट ये रहेगा कि आप लास्ट फाइव ईयर की जो क्वेश्चन पेपर की वीडियो है उसको जरूर देखें। mhi 01 से लेकर mhi 010 तक की सभी की वीडियो अवेलेबल है लास्ट फाइव ईयर की क्वेश्चन पेपर की। उसको अगर आप देखते हो तो जो आपका सिलेबस है ऑलमोस्ट 90% कवर हो जाएगा, उससे लिए आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है। चलिए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस यूनिट का नाम है आपके आधुनिक काल में इतिहास लेखन की दृष्टियां टू। आधुनिक काल में किस तरह से इतिहास लेखन किया जा रहा था उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। चैप्टर नंबर 15 हमारा पहला चैप्टर इस यूनिट का, जिसमें हम बात कर रहे हैं मार्क्सवादी दृष्टिकोण। ठीक है, हाल के यहाँ पे एक शुरुआती वर्ड है हाल के मार्क्सवादी दृष्टिकोण। इसका मतलब है कि हाल फिलहाल के जो अभी हमारा करंट टाइम पीरियड चल रहा है उसके टाइम पीरियड की बात करा जा रहा है। ये नहीं कि अभी 17 नवंबर है तो 16 नवंबर की बात कर रहा है, इस तरह से नहीं। ये आप इसका टाइम पीरियड अंदाजा लगाएं तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से लेकर मान लो सेकंड वर्ल्ड वॉर और उसके बाद का जो शीत युद्ध का टाइम पीरियड रहा उसके बारे में यहाँ पे बात किया जा रहा है। तो देखो, मार्क्सवादी दृष्टिकोण का क्या हुआ, जब समाजवादी का एक तरह से विकसित रूप था, थोड़ा सा उसके अंदर में चेंजेस करके मार्क्सवादी विचारधारा आई जो अपने आप को वहां पे प्रेजेंट करी मार्क्सवादी की विचारधारा के तौर पर। तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद इसके अंदर में काफ़ी सारे चेंजेस आए, काफ़ी ज़्यादा विस्तार हुआ। ठीक है, पश्चिमी आधार पर बहुत ज़्यादा इसके अंदर में लिखावट की गई, मतलब इतिहास लेखन लिखी गई पश्चिमी आधार पर मार्क्सवाद के अंदर में। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन ये बन जाता है कि पश्चिमी आधार पर मार्क्सवादी विचारधारा क्या है वो बताइए, पश्चिमी मार्क्सवाद क्या है वो बताइए। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन बनकर ये आ जाता है, उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहता पर फिर भी पढ़ के चलिएगा। ठीक है, दूसरा यहाँ पे ये रहता है, अब देखो उन्होंने विचारधारा में बहुत सारे चेंजेस करी, पर उसके बावजूद भी समाज के अंदर में क्या होता है, द्वितीय विश्व युद्ध हो जाता है, सेकंड वर्ल्ड वॉर आ जाता है। अब सेकंड वर्ल्ड वॉर हुआ तो मार्क्सवाद क्या हुआ, तो पूरी तरह से दो भागों में विभाजित हो गया। एक भाग, एक गुट किसी और चीज को सपोर्ट कर रहा था और दूसरा गुट किसी और चीज को सपोर्ट कर रहा था। तो मार्क्सवाद का विभाजन हुआ, यहाँ पे दो भागों में बढ़ता चला गया। ठीक है, तो यहाँ पे जो दूसरा क्वेश्चन बनता है और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी इस चैप्टर का कह सकते हो और कई बार आपके एग्जाम में आया भी है, लास्ट फाइव के क्वेश्चन पेपर में आपको दिखेगा भी। तो दूसरा क्वेश्चन ये रहता है कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद मार्क्सवादी विचारधारा किस प्रकार की थी। ठीक है, तो मतलब यहाँ पे आपको ये बताना है कि जब सेकंड वर्ल्ड वॉर हो चुका था तो वहां पे मार्क्सवादी विचारधारा का क्या स्थिति थी, किस प्रकार का रहा, वो आपको यहाँ पे डिफाइन करना है। ठीक है, समझ में आता होगा आपको।
अगला जो हमारा चैप्टर है चैप्टर नंबर 16, यहाँ पे हम बात करते हैं उत्तर आधुनिकतावादी हस्तक्षेप के बारे में। उत्तर आधुनिकतावादी के बारे में बात करें तो उत्तर आधुनिकतावादी होता क्या है, तो एक तो मतलब विकसित समाज की हम बात करते हैं, ठीक है, विकसित आधुनिक समाज की हम यहाँ पे बात करके चलते हैं। इसके अंदर मैं नॉर्मली इसके अगर विचारकों की बात करूँ, उत्तर आधुनिकतावादी के जो विचारक थे मिशेल फूको, जैक दरीदा, इस ये सारे विचारक आते हैं, और भी बहुत सारे विचारक हैं, मेनली मैंने दो के नाम बताए आपको। तो यहाँ पे उत्तर आधुनिकतावादी जो किस तरह की कॉन्सेप्ट है, क्या है, उसको आपको यहाँ पे डिफाइन करना है। यहाँ पे एक क्वेश्चन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये दो क्वेश्चन तो मैंने बता दिया, एक तो उत्तर आधुनिकतावादी क्या है वो, दूसरा इसके अंदर में जो क्वेश्चन बनता है, यहाँ पे क्वेश्चन बनता है कि आधुनिकतावादी और उत्तर आधुनिकतावादी में डिफरेंस क्या है, जो मॉडर्न है वो और उत्तर आधुनिकतावादी वो क्या है, उसके बारे में यहाँ पे अंतर के बेसिस पे आ जाता है, ठीक है, एक तरह से कंपैरिजन बेस्ड क्वेश्चन आ जाता है, तो वो आपको थोड़ा सा पढ़ के जाना होगा, उसको बताना होगा और बहुत अच्छे से आप उसके अंदर में नंबर ला सकते हो। मतलब आधुनिकता जो आज का समय मॉडर्न वर्ल्ड है वो किस प्रकार का है और उत्तर आधुनिकता क्या था वो आपको यहाँ पे कंपेयर बेस पे सॉल्व करना है, ठीक है। अगला जो हमारा चैप्टर रहता है चैप्टर नंबर 17, इतिहास में लिंग भेद। लिंग भेद होता क्या है, तो यहाँ पे लिंग भेद मतलब लिंग के आधार पर कि ये लड़की है, ये लड़का है, ठीक है, ये मेल है, ये फीमेल है, उसके आधार पर जो लिंग भेद होता है उसकी बात की जाती है। तो इतिहास के अंदर में लिंग भेद क्या है, तो इतिहास लेखन के अंदर में भी लिंग भेद देखा गया, ठीक है। जो आदमी मतलब मेल राइटर्स थे उन्होंने मेल को ज़्यादा डोमिनेटेड दिखाया कि ये डोमिनेट कर रहा है समाज, सोसाइटी के अंदर में डोमिनेटेड है, ठीक है, मतलब उसका दबदबा ज़्यादा था। फीमेल को वहाँ पे दबा कुचला दिखाया, पर वहीं पर शुरुआत होती है महिलाओं के ऊपर में लिखने के बारे में आती है, महिलाओं के इतिहास लिखने की शुरुआत होती है, तो उसको वहाँ पे आपको कॉन्सेप्ट को रखना है। इस क्वेश्चन, इस टॉपिक मतलब इस पूरे चैप्टर के अंदर में क्वेश्चन बनता है महिलाओं का इतिहास लेखन किस प्रकार का रहा, वो आपको यहाँ पे डिफाइन करना होगा। तो भारत के अंदर में किस प्रकार से महिलाओं की स्थिति थी, क्या इतिहास लेखन का रूप स्वरूप रहा, वो आपको यहाँ पे बताना है, ठीक है। अगला जो चैप्टर रहता है चैप्टर नंबर 18, इतिहास में नक्सल। नस्ल मतलब क्या होता है, नक्सल नहीं नस्ल। नक्सल तो ये हो जाता है नक्सलवादी, जो झारखंड बिहार ये सब यूपी में रहते हैं, माओवादी नक्सलवादी। यहाँ पे हम नस्ल की बात कर रहे हैं, कहते हैं ना इसकी तो नस्ल ही खराब है, मतलब उसका खून जाति प्रजाति जो भी है, रंग भेद जो नीति है अमेरिका में ब्लैक एंड व्हाइट आपने सुना होगा, हम रंग भेद नीति, ठीक है, तो वो नस्ल कहलाता है, ठीक है, नस्ल भेद। अफ्रीका में आपने रंग भेद नीति के बारे में बहुत सुना होगा, अमेरिका में सुना होगा, ठीक है, तो वो जो है ना नस्ल वो कहलाता है। तो यहाँ पे नस्ल के आधार पर, ठीक है, भारत में नस्ल का सिद्धांत किस प्रकार का है वो आपको बताना है। औपनिवेशिक प्रभुत्ता के अंदर में नस्ल का प्रभाव किस प्रकार से रहा, सिद्धांत किस प्रकार से रहा औपनिवेशिक टाइम पीरियड के अंदर में, जब हम ब्रिटेन के गुलाम थे, ईस्ट इंडिया कंपनी के गुलाम थे, उस टाइम पीरियड में नस्ल किस प्रकार से रहा भारत के अंदर में, वैश्विक स्तर पर किस प्रकार का रहा, वो आपको स्टडी करना है, वो उसके बेसिस पे क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है, वो आपको यहाँ पे बताना है, ठीक है। तो इस यूनिट के अंदर में इतने चैप्टर थे, इसी तरह से क्वेश्चन टॉपिक्स बनने वाले थे। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताएं, और सजेशन यही रहेगा आप सभी Students के लिए कि अगर आप अच्छे नंबर लाना चाहते हैं तो इस वीडियो के साथ साथ में प्रिपेयर करने के साथ साथ में लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर को जरूर देखिए, क्वेश्चन पेपर को जरूर सॉल्व करें, जिससे आपके अच्छे नंबर आने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। तो फ्रेंड्स आप सभी को एग्जाम के लिए ऑल द बेस्ट, और अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो कमेंट शेयर लाइक जरूर करें, जिससे मैं अगली वीडियो पर भी मेहनत कर सकूँ और आपको अच्छे से पढ़ा सकूँ। Bye bye, take care, all the best.